Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं बनाने वाली हूँ सहजन की सब्जी यानी drumstick की सब्जी। इसे मैंने दो दो इंच के टुकड़ों में काट कर इस तरीके से इसके पतले पतले जो छिलके निकलते हैं उसे निकाल लिया है और इसे धो लिया है। इसके साथ ही इसमें हम मिक्स करेंगे आलू, यानी आलू और सहजन की सब्जी बनाएंगे। आलू को मैंने धोकर इस तरीके से लंबे स्लाइसेस में काटकर पानी में डाल दिया है। साथ ही इसकी जो ग्रेवी हम बनाने वाले हैं मस्टर्ड सीड से बनाने वाले हैं। इससे ग्रेवी फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा यम्मी और टेस्टी बनती है, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे धोकर दस बारह लहसुन की कलियों को डालकर मिक्सी के जार में इसका एक पेस्ट रेडी कर लिया है मैंने। अब चलिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच सरसों के तेल को अच्छे से हीट करके सबसे पहले हम आलू को सिंपली इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। आलू को तीन से चार मिनट के लिए इसी तरीके से भूनते हुए हमें लाइट ब्राउन कर लेना है। ये देखिए चार से पाँच मिनट मुझे हुआ है इस भूनते हुए और आलू हल्का सा फ्राई हो गया है। अब इस स्टेज पर हम आलू को निकाल लेंगे। यहाँ एक प्लेट में मैं निकाल लेती हूँ। यहाँ मैंने सभी आलू को प्लेट में निकाल लिया है। साथ ही इसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल बचा हुआ है, हमें एक्स्ट्रा तेल और नहीं डालना है। इसी कढ़ाई में हम अपने सहजन को हल्का हल्का सा भून लेंगे। इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्के हाथों से हमें घुमाते हुए हल्का हल्का सा हम इसे रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, जिससे इसका कच्चापन थोड़ा सा निकल जाए। मुझे इसको फ्राई करते हुए एक से डेढ़ मिनट हो गया है। अब चलिए सभी सहजन को बाहर निकाल लेते हैं। जिस प्लेट में हमने आलू निकाला था उसी में इसे निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में हम दो से तीन बड़े चम्मच सरसों तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और साथ ही दो से तीन सूखी लाल मिर्च डाली है और एक चम्मच पंच फोरन इसे डाल दिया है। अगर आपके पास पंच फोरन नहीं है तो आप इसकी जगह एक चम्मच मेथी दाना भी डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है। जैसे ही पंच फोरन थोड़ा सा चटक जाए तो हमने जो ये पेस्ट रेडी करके रखा है सरसों का, उसे डाल देंगे। ये देखिए मैंने पूरा पेस्ट डाल दिया है। हम इसे कंटिन्यू हिलाते हुए एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। अभी इसमें हम कोई मसाले नहीं डालेंगे फ्रेंड्स, थोड़ा सा अभी हम इसे सरसों को ही पका रहे हैं। इस तरीके से घुमाते हुए हमें पहले थोड़ा सरसों को पका लेना है, उसके बाद हम मसाले ऐड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, सरसों को भूनते हुए मुझे एक से डेढ़ मिनट हो गया है और ये थोड़ा थिक हो गया है। इस स्टेज पर हम डालेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक से डेढ़ छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, इससे कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा। और साथ ही डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। यहाँ नमक मैं एक से डेढ़ छोटी चम्मच डाल रही हूँ। अब डालकर इन सभी मसालों के साथ हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से, और ये थिक हो गया है मसाला, इसलिए हम एक से दो चम्मच पानी डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि हमारा मसाला जले नहीं और अच्छे से भुन जाए।
कुछ देर भुनने के बाद देखिए मसाला फ्रेंड्स इस तरीके से भुन गया है। आप देख सकते हैं मसाले ने साइड से तेल छोड़ दिया है। आपको देखने में ही पता चल रहा होगा कि मसाला हमारा 80 टू 90 परसेंट तक भुन गया है। अब इस स्टेज पर हम रफली चॉप टमाटर डाल देंगे। आप टमाटर को पीस कर भी डाल सकते हैं। अब टमाटर डालकर भी हम इसे दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे, जिससे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। टमाटर हमारा अच्छे से गल जाए इसलिए थोड़ा सा ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाने से ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। चलिए दो से तीन मिनट बाद फिर से चेक कर लेते हैं। ये देखिए, आपको देखने से ही पता चल रहा होगा टमाटर बहुत ही अच्छे से गल गया है और बहुत ही अच्छे से मसाला हमारा भुन के रेडी हो गया है। ये देखिए, इस तरीके से घुमाते हुए एक दो बार हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला हमारा भुनकर बिल्कुल रेडी है। मसाले ने साइड से तेल छोड़ दिया है और बहुत ही अच्छा मसाला हमारा भुना है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। अब इस स्टेज पर हमने जो अपने आलू और सहजन को फ्राई करके रखा है उसे ऐड कर देंगे। आलू और सहजन को डालकर हमें मसाले में हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है। मसाले के साथ आलू और सहजन को मिक्स करके थोड़ी देर के लिए इसे भून लेंगे और इस स्टेज पर हम पानी ऐड करेंगे। पानी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितनी आपको ग्रेवी रखनी है। यहाँ मैं एक गिलास के जितना पानी डाल रही हूँ। इससे ग्रेवी ना तो ज़्यादा पतली बनेगी ना ज़्यादा थिक। और एक बार इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगाकर आलू के सॉफ्ट होने तक इसे पका लेते हैं। चलिए यहाँ मैंने कवर कर दिया है। इसे पाँच से सात मिनट बाद फिर चेक कर लेते हैं। ये देखिए, एक बार इसे हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। आलू चेक कर लेते हैं। ये देखिए, आलू भी बहुत ही अच्छे से पक गया है और यहाँ मैंने इसे थोड़ा सा लटपटा ही बनाया है। अब चलिए गैस के फ्लेम ऑफ करते हैं। डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। आप धनिए की जगह कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। अब चलिए इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए, हमारी सरसों की आलू सहजन की सब्जी बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा यम्मी और टेस्टी बनती है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए इसी तरह की अमेजिंग रेसिपी के साथ मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.